शहर में जिस तरह आपराधिक घटनाओं का सिलसिला बदस्तूर जारी है, उसी प्रकार शहर पुलिस की कार्रवाई भी निरंतर जारी है। हालाँकि कई दफा पुलिस प्रशासन की कार्यप्रणाली पर सवालिया निशान खड़े होते हैं, लेकिन बुधवार को शहर पुलिस द्वारा सक्रियता दिखाते हुए की गई कार्रवाई ने एक युवक की जान बचा दी, साथ ही उन पर लगे सभी प्रश्न चिन्हों को सिरे से खारिज किया है। तो आखिर क्या है ये पूरा मामला, आइए जानते हैं हमारी इस रिपोर्ट में।
शहर पुलिस द्वारा भले ही अपराधों की रोकथाम के लिए कार्रवाई की जा रही हो, लेकिन फिर भी उन पर कई सवालिया निशान खड़े होते रहते हैं। लेकिन बुधवार को पुलिस के क्विक एक्शन से एक युवक की जान बच गई। पुलिस सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार फिरियादी राजप्रभु इलमकर और आरोपी लोकेश के बीच किसी बात को लेकर मंगलवार की रात विवाद हुआ था, जिस बीच राज ने लोकेश को थप्पड़ भी जड़ा, साथ ही उसे बुरी तरह से मारा। इस चीज का गुस्सा लोकेश अपने मन में दबाए था, जिसके पश्चात बुधवार की दोपहर फिर एक बार उन दोनों में विवाद हुआ। इस झगड़े के पश्चात लोकेश का गुस्सा सर चढ़कर बोल रहा था, जिसके चलते उसने राज से अपना बदला लेने की सोची। पहले वो उसके घर गया, लेकिन तब राज वहां नहीं था, जिसके बाद वो दयानंद पार्क के पास लोकेश को राज दिखा। लोकेश के साथ उसके 10-12 दोस्त थे, जो जबरन राज को ऑटो में उठा कर ले गए। ये घटना जैसे ही घटी वैसे ही तुरंत पुलिस को इस चीज की जानकारी मिली। जानकारी मिलते ही जरीपटका पुलिस मौके पर पहुंची। जांच पड़ताल करने पर राज का नाम पता चला। डीसीपी मनीष कलवानिया और एसीपी संतोष खांडेकर के नेतृत्व में जरीपटका के थानेदार वैभव जाधव ने ऑपरेशन खोज शुरू कर दिया। शहर भर में पुलिस को नाकाबंदी करने के आदेश दिए गए। जगह-जगह नाकाबंदी की गई। जरीपटका के DB squad, crime branch unit 5, ACP squad सहित 50 कर्मचारी जांच में जुट गए। संजोग से तुरंत ही पुलिस को राज का मोबाइल नंबर मिल गया। जोन 5 साइबर सेल के कांस्टेबल उपेंद्र ताइडे ने फोन की ट्रैकिंग शुरू की और पल-पल की जानकारी दी। आरोपी पांच पावली होते हुए बड़कस चौक, कोतवाली, गंगाबाई घाट और हिवरी नगर होते हुए केडीके कॉलेज के समीप पहुंचे। लोकेशन के आधार पर पुलिस भी पीछा करते हुए परिसर में दाखिल हुई। खुद एसीपी खांडेकर टीम को लीड कर रहे थे। इस बीच आरोपी राज को मार रहे थे। इसी बीच टॉर्च और वाहनों की रोशनी देख आरोपी भाग निकले। झाड़ियों में जख्मी राज पुलिस को दिखाई दिया। उसे मामूली चोटें लगी थी। तब जाकर सभी ने राहत की सांस ली। आरोपियों का ऑटो वाठोड़ा पुलिस ने पकड़ा। उसमें तलवार और कोयता सहित अन्य हथियार थे। इस संदर्भ में पुलिस उपायुक्त मनीष कलवानिया ने अधिक जानकारी साझा की।
आणि आम्हाला जे फिर्यादी होता तो भेटला तिथे आणि तो सुखरूप होता. आता त्याच्याकडून पूछताछ चालू आहे की नेमका त्याला उचलण्याचं कारण काय होता. आणि आता आमच्याकडे अ, एक ऑटो रिक्षा आणि अ, मोटरसायकल हे ताब्यात आहे. दोन आरोपी ताब्यात आहे, ज्याच्यामधून एक आहे आतिश डोंगरे आणि दुसरा जे आहे ते मायनर आहे. आणि अ, बाकी टोटल बारा आरोपीचे नाव आत्तापर्यंत निष्पन्न आहे आणि अ, फिर्यादीसोबत अ, आमच्या बोलणं आत्ता चालू आहे. अ, त्याच्यामध्ये अजून किती आरोपी होते आणि नेमका कारण काय होता ते आम्ही तपासतो आता. अ, याच्यामध्ये अ, जवळजवळ सगळे आरोपीमध्ये सगळे आरोपीवर एक दोन एक दोन गुन्हे आहे आणि अ, अ, कोराडी हद्दीतले काही गुन्हेगार आहे, काही जरीपटकाचे आहे आणि काही कोतवाली हद्दीचे आहे आणि बॉडी ऑफेन्स आहे, प्रॉपर्टी ऑफेन्स आहे, सर्व प्रकारचे ऑफेन्स यांच्यावर आहे.
इस दरमियान कई आरोपी भाग निकले, लेकिन दो आरोपियों को पुलिस ने केडीके कॉलेज के पास दबोच लिया। वहीं इस मामले में अब तक 12 आरोपियों के नाम सामने आने की पुलिस ने जानकारी मिली। इस मामले में यदि सही समय पर पुलिस नहीं पहुंचती तो राज की जान चली जाती। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news nagpur.